दोस्तो आज हम से एर कर रहे हैं साबूत मूंग की बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट सबजी की रेस्पी इन्हें बनाने का तरीका थोड़ा अलग है और आसान भी 10 मिनट में ये टेस्टी सबजी बन जाती है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं इस सबजी को बनाने के लिए मैंने आधे कप साबूत मूंग को भीगो कर ली है चार से पांच गणटे में ये अच्छे से फूल जाते हैं साबूत मूंग की जगा मूंग दाल भी ले सकते हैं भीगो कर अब हम भीगोई हुई मूंग को मिक्सर जार में डालेंगे इसके अंदर डालेंगे दो हारी मिर्च और एक इंच अद्रक के टुकडे थोड़ा सा पानी डाल कर हम इने पीस लेंगे देखिए हमने महीन पेश्ट बनाया इनका और इनको एक बॉल में निकाल लिया है अब इसमें डालेंगे एक चोथाई चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चोटा चम्मच नमक इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे दो से तीन मिनिट हमने इनको फेट लिया है और ये काफी हलके हो गया है अब इस पेश्ट से दो चम्मच पेश्ट हम एक अलग बॉल में निकाल लेते हैं इनका इस्तमाल हम ग्रेवी में करेंगे अब हम गैस पर कडाई रखेंगे इसमें हम डाल रहे हैं दो बड़े चम्मच तेल तेल गरम हो जाने पर हम इसमें डालेंगे 4-5 बारी कटी हुई लैसुन 1 चम्मत जीरा जीरा और लैसुन हलका भून गया है तो हम इसमें डाल रहे हैं 1 बारी कटा हुआ प्याज 1-2 मिनद तक प्याज को हलका भून लेंगे और अब हम इसमें डालेंगे 1 लाल मिर्च 29 बारी कटा हुआ अध्रक और एक बारी कटीवी हरी मिर्च तीखा कम पसंद करते हो तो हरी मिर्च को स्किप कर दीजेगा साथ में ये मूंग की पेस्ट भी आट कर दे रहे है जो हमने अलग निकाल कर रखा था इस पेस्ट से एक तो ग्रेवी गाड़ी बनेगी और इनका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा सबजी में तो देखिए दो से तीन मिर्ट तक हम ने इनको भून लिया है अब हम इसमें टमाटर आट कर देंगे तो मैंने एक बड़े साइज के टमाटर को बारिक काट कर डाला है साथ में हम नमक टाल देंगे चमश और आधा चमश लाल मिर्ट पाउडर एक चमश धनिया पाउडर और आधा चमश से थोड़ा सा ज्यादा मैंने कास्मीरी लाल मिर्ट ली है एक चोथाई चमश इसमें हम हल्दी पाउडर आट करेंगे तो देखिए अभी इन मसालों को भूनना नहीं है सिर्फ मिलाना है तो मसालों को अच्छे से मिला लेंगे और इसके अंदर हम डालेंगे आधा कप पानी टमाटर भी अच्छे से गल जाए और मसाले भी भून जाए तो इसके लिए हम क्या करेंगे हम लेंगे दूध वाली जाली दो काम एक साथ हो जायगा इस तरह से अब इनके उपर हम ये बढ़िया तोडेंगे दूध वाली जाली ना हो तो मसालों के बीच में एक छोटी कटोरी रखकर उसके उपर प्लेट रखेगे और उसके उपर बढ़ियां तोड़ लीजिए, जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था, चाहे तो अलग से भी बढ़ियों को स्टीम करके लेख सकते हैं, लेकिन इस तरह से सबजी जल्दी बन जाती हैं, अब इनको कभर करके 5-7 मिनट तक स्टीम कर लेंगे, इन बढ निकाल लेंगे, तो यह असानी से निकल जाएंगी और यह जाली में चिपकेंगे भी नहीं, तो चलिए, अब हम इस जाली को कड़ाई से निकाल लेते हैं, और इन बढ़ियों को अलग कर लेते हैं, इधर मसाले भी अच्छे से पक गए हैं, टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं, तो मैंने डेड़ गिलास पानी अट किया है, जब हम इसके अंदर बढ़ियां डालेंगे, तो बढ़ियां पानी अब्जोर्ब करेंगी और ग्रेवी गारी हो जाएगी, ग्रेवी में उबाला जाने पर हम इसमें बढ़ियां डाल देंगे, और साथ में हम डाल रहे हैं, थो आधा चम्मच गरम मसाला पॉडर और थोड़ा सा बारी कटावा हरा धनिया और लीजिए तयार है फटा फट से बनने वाली ये स्वादिश्ट साबूत मुंग की सबजी हेल्दी तो है ही टेस्टी इतना कि लोग तारीफ करते नहीं थकेंगे इनको आप गर्मा गरम रोटी प स्क्राइब करना ना भूलिएगा और अपने फ्रेंड्स और फ्रेंली के साथ शेयर चरूर कीजिएगा फिर मिलते हैं एक नई रेश्पी के साथ धन्यबाद